मजा नहीं आ रहा है।
मज़ा आया।
Hello everyone, welcome back to today's video. Crypto market काफ़ी बोरिंग है सुबह से, मार्केट बहुत ही छोटी रेंज में जो है मूव कर रहा है। एंड मेरी वीडियो बनाने से जस्ट पाँच मिनट पहले ही एक एक्सप्लोजिव पंप आया है, सिक्सटी नाइन फाइव हंड्रेड के आसपास तक मार्केट गया। उसके बाद अभी थोड़ा स्लो डाउन हो रहा है। तो क्या चल रहा है आज के मार्केट में, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। इंडियन स्टॉक मार्केट का हाल तो आपने देख ही लिया होगा आज, बट CRYPTO MARKET फोकस करो। एंड इंडियन स्टॉक मार्केट का CRYPTO MARKET पे कोई असर नहीं पड़ता है, ये चीज़ याद रखना। तो एस पी एक्स एंड डिक्सी जो कि मेन चीज़ है जो कि CRYPTO MARKET को इन्फ्लुएंस करते हैं, उसको यूज़ करके हम लोग स्कैल्प कर रहे हैं एंड आप लोगों को भी दे रहे हैं स्कैल्प के ट्रेड्स। उन स्कैल्प के ट्रेड्स की परफॉर्मेंस आपने अब देख ली होगी एंड काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि यार स्कैल्प ट्रेडिंग हमें भी सीखनी है, हाउ डू यू स्कैल्प, इसके बारे में बात करेंगे। इसके, इसके अलावा जानेंगे मार्केट का जनरल हाल। तो hit that like button, subscribe if you new है। Let's go to the screen and start today's update. So पहले बात करते हैं जनरल मार्केट की, मार्केट में क्या चल रहा है। तो मार्केट जो है हमने कल कुछ इस तरीके का आपको बताया था, this was the thumbnail basically. तो यहाँ पे रीटेस्ट करने गया, रीटेस्ट हो गया एंड अब जो है मार्केट यहाँ से ऊपर जा रहा है। आप देख रहे हो कि रीटेस्ट में क्या किया गया है। सपोर्ट एरिया तो है, लेकिन ये जो फोर आवर के मूविंग एवरेजेस हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, मैंने आपको बताया है। एंड यहीं से जो है मार्केट बाउंस करता है। इसके अलावा फोर आवर्स के टू हंड्रेड ई एम ए को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं लास्ट। इसी को रीटेस्ट करने जो है मार्केट गया था। जब मार्केट इसको रीटेस्ट करता है तो वहाँ से जो है बुल्स स्ट्रेंथ गेन करते हैं। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे बुल्स ट्राई कर रहे थे, यहाँ पे बियर्स भी ट्राई कर रहे थे। थोड़ा म्यूटेड मार्केट रहा ओवर द वीकेंड एंड उसके बाद मार्केट ने जो है अच्छा अपसाइड मूव पकड़ा। अभी जो है मार्केट रीटेस्ट किया दोबारा से एंड अभी जो है ऊपर जा रहा है। अब यहाँ पे मार्केट अगर बहुत तेज़ी से ऊपर जाता है तो that's not good for us. हमें चाहिए कि मार्केट धीरे धीरे करके ही ऊपर जाए ताकि मूविंग एवरेज का सपोर्ट साथ में लेते हुए चले। अभी अगर आप देखोगे altcoins को तो altcoins में ज़्यादा मूव नहीं है एंड लोग सोच रहे हैं ऐसा क्यों हो रहा है। It's because dominance is increasing. मतलब क्या है कि bitcoin पे पैसा फ्लो इन हो रहा है। एंड जैसा कि मैंने आपको बताया है कि क्रिप्टो में पैसा कैसे फ्लो इन होता है, पहले bitcoin पे जाता है, फिर हमारे पास लार्ज कैप्स जैसे इथीरियम पे जाता है, सोलाना पे जाता है, मैटिक पे जाता है, जो भी लार्ज कैप उस टाइम पे होंगे। उसके बाद स्मॉलर कैप्स पे जाता है एंड फाइनली वापस पैसा जो है bitcoin पे जाता है एंड देन यूएसडीटी पे जाता है। तो इस तरीके का साइकिल होता है। अभी हम साइकिल के फर्स्ट स्टेज पे हैं जबकि bitcoin पे पैसा जा रहा है। इसके बाद ही जो है altcoins पे जाना स्टार्ट करेगा एंड उसके प्रिपरेशन में ही हम जो है bitcoin डोमिनेंस को यहाँ पे शॉर्ट करते हैं। तो फर्स्ट एंट्री शॉर्ट की हम यहाँ पे लगाएंगे, सेकेंड एंट्री जो है हम ऊपर लगाएंगे 55 के आसपास। Why do we short bitcoin dominance? क्योंकि आप देखो मेंटालिटी समझो, bitcoin से जाएगा लार्ज कैप पे, तो जैसे ही पहले bitcoin पे पैसा आता है तो डोमिनेंस शूट अप करना स्टार्ट करती है, राइट। डोमिनेंस जो है ऊपर जाती है। अब यहाँ पे bitcoin का प्राइस भी ऊपर जा रहा है तो लोग जो है अब बोलेंगे कि अब नेक्स्ट पैसा तो भाई altcoins पे जाएगा, तो सब लोग जो है फोमो में altcoins बाय करना स्टार्ट करेंगे एंड डोमिनेंस जो है यहाँ से गिर जाएगी। तो इसीलिए हमें ये जो है गारंटी ट्रेड रहता है क्योंकि फुल्ली मार्केट की साइकोलॉजी पे बेस्ड होता है। यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस का इतना काम नहीं होता है। यहाँ पे भी हमने ये करा था एंड हमने यहाँ पे भी ये करा था। अगर आप प्रीवियसली वीडियोस देख रहे हो तो हम ये एकदम गारंटी ट्रेड बोलते हैं इसको। And please do not miss this, करते हो मिस तो दैट्स अप टू यू।
इसके अलावा अब ऑल्ट कॉइन्स की बात करें तो जैसे आई एन जे है, bitcoin इतना पंप कर रहा है लेकिन I N J is not moving a lot because market में अभी पैसा bitcoin पे फ्लो हो रहा है। तो आपको क्या करना है इस मौके में, आपको प्रिपेयर करना है स्ट्रॉन्ग ऑल्ट्स पे अच्छी पोजीशन बना के रखूँ, मैं अच्छी पोजीशन बनाऊँ और उसको होल्ड करूँ केवल स्ट्रॉन्ग ऑल्ट्स में, क्योंकि पहले पैसा जो है लार्ज कैप या स्ट्रॉन्ग ऑल्ट्स में ही जाएगा, उसके बाद ही जो है बाकी ऑल्ट्स में जाएगा। तो आप पहले उन पर बिल्ड करो, राइट। जैसे कि बी एन बी है, राइट, बी एन बी ने यहाँ पे ब्रेकआउट किया एंड यहाँ से अच्छा खासा ऊपर जा रहा है, तो इस पे आपको पहले से ही पोजीशन बिल्ड करके रखनी थी। यहाँ पे बहुत ही एक ऐसा स्ट्रक्चर बन रहा था जो एकदम बेसिक TA वालों को भी पता चल जाएगा। यहाँ से आप देखोगे कि ट्रेंड है, यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ से ब्रेकआउट हुआ, मूविंग एवरेज का सपोर्ट साथ में आया, तो बहुत ही बेसिक स्ट्रक्चर था। ये बेसिक चीज़ें आपको खुद से ही ढूंढनी चाहिए। काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि आपने तो बी एन बी का कॉल दिया ही नहीं, भाई ये बहुत ही बेसिक था, आपको प्लीज़ ये खुद भी करना है, मैं आपके ट्रेड नहीं ले सकता हूँ आपके लिए। अब बात करते हैं यार SCALPING की, क्योंकि मार्केट जो है साइडवेज काफ़ी चल रहा है एंड लोग जो है बहुत बोर हो रहे हैं कि यार मार्केट में तो ट्रेड्स है ही नहीं, but we are trading and मैं आपको भी यहाँ पे सिग्नल्स दे रहा हूँ। स्कैल्प स्नाइपर जो हमारा ग्रुप है, FREE ग्रुप है, वहाँ पे हम आपको ट्रेडिंग सिग्नल्स देते हैं एंड उस ट्रेडिंग सिग्नल्स का रिजल्ट आपके सामने है। This is the result. And आज के मार्केट में भी जब मार्केट में वॉल्यूम बहुत कम थी, जब मार्केट में मूवमेंट बहुत कम थी, तब भी इस टेक्निक से आप जो है अच्छा पैसा कमा सकते हो। अब ये वर्क कैसे करता है, काफ़ी सारे लोग ये सोचते हैं कि किस तरीके से इसको वर्क करवाएं, तो उसके लिए मैंने आपको ऑलरेडी बहुत बार बता रखा है। तो आपको क्या करना है, आपको ट्रेडिंग व्यू खोलना है तीन साइड पे, या फिर आप तीन स्क्रीन खोल लो, अप टू you. अगर आपके पास प्रीमियम नहीं है तो फिर आप तीन स्क्रीन खोल के जुगाड़ लगा के कर लो। तो अब एक पे हम यहाँ पे खोलते हैं यू एस फाइव हंड्रेड, जो कि है हमारा यू एस एस पी एक्स का फ्यूचर्स का market. Why do we use futures? Because हम भी फ्यूचर्स कर रहे हैं तो ये ज़्यादा जल्दी अपडेट होता है। एस पी एक्स का स्पॉट भी आप खोल सकते हो, लेकिन स्पॉट जो है एक लिमिटेड टाइम के लिए अवेलेबल होता है, फ्यूचर्स आपके लिए बहुत टाइम तक अवेलेबल रहता है। फिर हम यहाँ पे खोलते हैं डिक्सी। डिक्सी हमें बताता है यूएस मार्केट की स्ट्रेंथ। अब हम इन सबको पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे खोलेंगे। यहाँ पे आपके पास आएगा bitcoin. अब bitcoin आपको वही खोलना है जिस मार्केट में आप ट्रेड कर रहे हो। अगर आप Bybit पे ट्रेड कर रहे हो तो आप यहाँ पे Bybit वाला खोलो, आप बाइनेंस पे कर रहे हो बाइनेंस वाला खोलो, यूएसडीटी में कर रहे हो यूएसडीटी वाला खोलो एंड सो ऑन। तो फिर हम इसको भी जो है पंद्रह मिनट में खोल लेते हैं। अब इसके अलावा आपको क्या करना है, आपको जनरल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनाना है फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में जो आपको दिख रहा है। जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे दिस वाज द सपोर्ट जो हमें दिख रहा था, तो हमने बनाया हुआ था, यहाँ से ऊपर गया, रिटेस्ट किया सपोर्ट को, ये एक रेंज था, रेंज ब्रेकआउट था, यहाँ से अच्छा ब्रेकआउट ऊपर की साइड आया। अब यहाँ पे हमारे पास मेगा रेजिस्टेंस है, लिक्विडिटी जोन ग्रैब है, लास्ट टाइम भी यहीं से रिजेक्शन हुआ था, लग रहा है इस बार भी यहीं से रिजेक्शन होने वाला है। अब यहाँ से ऊपर चला गया, तो in case you miss this, आपको यहाँ पे फोमो नहीं करना है, क्योंकि scalping is all about patience and all about timing. तो आपको एकदम टाइमिंग सही रखनी है। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है हम लोग यूज़ करते हैं, लिक्विडिटी जोन्स हम यूज़ करते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस हम यूज़ करते हैं, ऑर्डर ब्लॉक्स हम यूज़ करते हैं, मूविंग एवरेजेस हम यूज़ करते हैं। तो वो सब एक वीडियो में समझाना इम्पॉसिबल है। उसके लिए we are working on a course जो कि फोर फाइव आवर्स लॉन्ग होगा, काफ़ी टाइम लगेगा उसमें। एंड अगर आपको वो कोर्स चाहिए, if you want me to make that course, आपको इस वीडियो पे कम से कम सेवन हंड्रेड लाइक्स करने होंगे, लाइक सात सौ लाइक्स मिनिमम ज़रूरी है। वाई? बिकॉज कोर्स बनाने वालों का ना मार्केट में बहुत ही ख़राब रेपुटेशन है, क्योंकि लोगों को ट्रेड करना नहीं आता है, लेकिन कोर्स बेच के पैसा कमाना बहुत ईजी होता है। I already told you, I already showed you the accuracy जो हमारी ये टेक्निक काम करके लाती है। I show you my P N Ls daily, तो उसके हिसाब से I hope you guys know कि हमें ट्रेड करना आता है या नहीं आता है। इसके अलावा आपको क्या करना है, राइट? तो यूएस स्टॉक मार्केट में आप देखोगे तो यहाँ पे मूविंग एवरेजेस को हम यूज़ करते हैं। मूविंग एवरेजेस का सेटिंग जो है सब लोग पूछते हैं, तो these are the settings for moving averages, सब में सेम टू सेम है। टू हंड्रेड हमें थोड़ा लार्ज टाइम फ्रेम पे देखते हैं, ट्वेंटी जो है हमारे पास एज दी अल्टीमेट सपोर्ट रहता है, नाइन ई एम ए हमें डायरेक्शन बताता है एंड फिफ्टीन ई एम ए जो है हमें एंट्री बताता है। तो फिफ्टीन ई एम ए पे हम मोस्टली एंट्री लेते हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो हमने सब में खोला है, लेकिन डिक्सी पे मूविंग एवरेजेस इतना काम नहीं करती हैं और डिक्सी को यूजुअली मैं पाँच मिनट में ओपन करूँगा। एंड यहाँ पे आप देखोगे कि डिक्सी जब ऊपर जाता है तो यहाँ पे bitcoin उसी के साथ नीचे आ गया, राइट? इसके साथ यूएस मार्केट भी नीचे आ गया। When US market is going down, Dixie is going up, Bitcoin will come down. तो वहाँ पे आप उस तरीके से ट्रेड बनाते हो। तो अगर यहाँ पे मुझे दिखता कि डिक्सी जो है स्ट्रॉन्ग लग रहा है थोड़ा, तो मैं शॉर्ट ले लेता एंड इतने ही कैंडल में हम कवर कर लेते। तो SCALPING में आप हज़ार डॉलर का मूव नहीं देख रहे हो, आप देख रहे हो कि bitcoin में सौ, डेढ़ सौ, दो सौ डॉलर का डिफरेंस आएगा और उसी में जो है आपको ट्रेड लेना है। That's why we take fifty X के ट्रेड्स। एंड यहाँ पे अगर आप स्कैल्प स्नाइपर देख लोगे तो यहाँ पे आपको समझ आ जाएगा किस तरीके से हम ट्रेड करते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे एक लॉन्ग दिया था जो कि सिक्सटी नाइन थाउजेंड से हमने दिया था sixty nine two eighty seven तक, तो थ्री हंड्रेड डॉलर्स का मूव है। इस पर आप वन बी टी सी का लॉन्ग लेते हो तो आपके तीन सौ डॉलर बन जाते हैं। इस तरीके से एक ट्रेड था। फिर यहाँ पे हमने एक ट्रेड दिया था which was from sixty eight six three nine, जिसका टारगेट था sixty nine two eighty nine, तो सिक्स हंड्रेड डॉलर्स का वहाँ पे मूव था। तो इतने ही मूव जो हम कैप्चर करते हैं। एंड यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से हम एक शॉर्ट शॉर्ट मूव पे अच्छी एंट्री लेके छोटे टाइम फ्रेम में ही लेते हैं एंड छोटे टाइम फ्रेम पे ही बंद कर देते हैं। चार सौ डॉलर के मूव पे हमने यहाँ पे फिफ्टी सिक्स हंड्रेड डॉलर्स बना लिए। तो इस तरीके से आपको ये स्कैल्प्स ढूंढने होते हैं। अब ये टफ होता है because you need to wait for the entry, आपको फोमो नहीं करना होता है। दिन में आपके पास पाँच दस ट्रेड बन जाते हैं, लेकिन उन ट्रेड्स को आइडेंटिफाई करने के लिए प्रैक्टिस लगती है। इसके अलावा आपको और भी नॉलेज लगेगा, राइट? लिक्विडिटी जोन्स का नॉलेज आपको चाहिए होता है, ऑर्डर ब्लॉक्स का नॉलेज आपको चाहिए होता है। इसके अलावा सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको पता होना चाहिए, मूविंग एवरेजेस को कैसे यूज़ करना है, लिक्विडेशन मैप्स को कैसे यूज़ करना है, क्योंकि लिक्विडेशन मैप से आप जो है और भी एक्यूरेसी ला सकते हो। तो ये लिक्विडेशन मैप्स भी हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। जैसे कि अभी हमें पता चल रहा है कि हमें सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास अच्छी रेजिस्टेंस मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे लिक्विडेशन बहुत होंगे, या फिर हमें sixty nine zero two five के आसपास एक और एंट्री मिल सकती है, तो हम उसका पेशेंस रखेंगे। अगर आपने लॉन्ग मिस कर दिया तो सेवेंटी थाउजेंड के पास जाके लॉन्ग लेने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वहाँ से डंप आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है। तो तो that was a brief introduction to scalping. अब आपको कोर्स चाहिए तो आपको लाइक्स करने पड़ेंगे, बिकॉज मैं कोर्स बनाऊंगा, लोग मुझे फालतू गाली देंगे कि भाई ये तो कोर्स बेच के पैसे कमाता है, and I don't really want that. वैसे ही स्कैल्प स्नाइपर पे FREE के ट्रेड दे रहा हूँ, उसका भी कोई थैंक्स मुझे मिलता नहीं है। तो I want you guys to work if you want to learn. बाकी नहीं लर्न करना, बुल मार्केट चला जाएगा, पैसे नहीं कमाओगे, that's totally up to you. बाकी this was the update, hopefully आपको वीडियो समझ आई होगी। Make sure to hit the like button, subscribe if you are new here, and I will see you in the next video.
बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ आज कश तुझको दूं पहला पफ मैं ले लूं चाहता मुझको खून बचले बेटा।